हेलो, हम डिस्कस करने जा रहे हैं Pinacole-Rearrangement. तो जो Pinacole-Rearrangement होता है इसमें विसिनल डायोल से यहाँ पर आप देख सकते हो दो OH ग्रुप लगे हुए हैं एडजेसेंट कार्बन पर, उससे फॉर्मेशन होती है कीटोन की। और इसमें हम लेते हैं एसिड कैटलिस्ट, यानी कोई भी एसिड जैसे कि एच टू एस ओ फोर यहाँ पर हमने ले रखा है इस रिएक्शन में। तो आप देखते हैं रिएक्शन कैसे प्रोसीड होती है, इसकी मैकेनिज्म क्या होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने यहाँ पर विसिनल डाइऑल लिया हुआ है, यानी जिसको पिनाकॉल भी बोलते हैं। इसमें यहाँ पर आप देख सकते हो दो OH ग्रुप लगे हुए हैं। अब एसिड की प्रेजेंस में हमें क्या मिलेगा, H प्लस, यानी कि जो H प्लस है वो किसके साथ में, जो OH ग्रुप का जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये हाइड्रोजन जो है, अ, उठा लेगा, चुरा लेगा, ठीक है, यहाँ से H प्लस चुरा लेगा और ओके, और यहाँ पर क्या फॉर्म हो जाएगा कुछ इस तरह से, यानी कि अब यहाँ पर लीविंग ग्रुप फॉर्मेशन हो गई है। यहाँ पर H2O ये जो प्लस बना हुआ है ये क्या है, लीविंग ग्रुप है। तो अब ये लीविंग ग्रुप जो है यहाँ से बाहर निकल जाएगा H2O की फॉर्म में, और यहाँ पर किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी, कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन हो जाएगी, यानी एक तरह से यहाँ पर इंटरमीडिएट बन रहा है कार्बोकैटायन। इसके बाद में क्या होगा, अब जो OH ग्रुप है ये दूसरा वाला, यहाँ का जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ पर बॉन्ड बनाना चाहेगा, तो जो CH3 है ये माइग्रेट करके कहाँ आ जाएगा, इस कार्बोकैटायन वाली, यानी इस वाले कार्बन पर जिसपे इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, यानी कार्बोकैटायन पर ये माइग्रेट करके कहाँ आ गया, यहाँ आ गया, यानी कि मिथाइल ग्रुप जो है माइग्रेट कर रहा है, यानी मिथाइल का माइग्रेशन हो रहा है यहाँ पर। तो ये रीअरेंज कर कर यहाँ आ गया, यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रुप यहाँ लग गया है और ये इस तरह से फॉर्म हो गया है। अब जो ये हाइड्रोजन जो है यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ओके, और किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी यहाँ पर, कीटोन की फॉर्मेशन हो जाएगी इस रिएक्शन में। यहाँ पर आप देख सकते हो, यानी कि हाइड्रोजन यहाँ से बाहर निकल गया, यानी हाइड्रोजन का ट्रांसफर हो गया यहाँ से, और फॉर्मेशन किसकी होगी, पिनेकोलोन की या फिर कीटोन की फॉर्मेशन हो गई यहाँ पर। तो ये कहलाता है Pinacole-Pinacolone Rearrangement. अब इसमें जो माइग्रेशन टेंडेंसी होती है, जैसे कि कोई माइग्रेटिंग ग्रुप है तो हाइड्रोजन की माइग्रेशन टेंडेंसी सबसे ज्यादा होती है, फिर फिनाइल की, और फिर सबसे कम होती है जो भी अल्काइल ग्रुप है, यानी कि मिथाइल वगैरह, इन सब की माइग्रेशन टेंडेंसी। अब यहाँ पर जैसे कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे जहाँ पर इस माइग्रेशन टेंडेंसी को हमने जैसे नहीं देख रहे हैं, जैसे यहाँ पर अगर आप जाओ तो हम देख रहे हैं स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन। जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो OH ग्रुप लगे हुए हैं। अब जैसे ही हमने एसिड डाला यानी कि H प्लस डाला, तो वो क्या करेगा, या तो इस वाले O-, OH के साथ में लग जाएगा या फिर इस वाले OH के साथ में लग जाएगा, ठीक है, इन दोनों में से किसी के साथ में लगेगा। अब मान लो सर, चलो इस वाले के साथ में अगर OH लग रहा है, ये जो सेकंड वाला है, तो इसके साथ में लगकर क्या होगा, ये H2O की फॉर्म में बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर कार्बोकेटाइन की फॉर्मेशन हो जाएगी। अब सेकंड वाला भी देख लेते हैं, अगर मान लो इस वाले के साथ में लगता है तो कहाँ पर कार्बोकेटाइन की फॉर्मेशन होगी, यहाँ पर कार्बोकेटाइन की फॉर्मेशन हो जाएगी। अब यहाँ पर दो चीज आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो कार्बोकेटाइन है ये रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज है, या सॉरी यहाँ पर जो कार्बोकेटाइन है ये हाइपर कॉन्जुगेशन के द्वारा स्टेबलाइज्ड है। तो यहाँ पर जो स्टेबिलिटी है यानी कि हाइपर कॉन्जुगेशन के द्वारा है, यानी तीन इसके पास में हो गए और तीन इसके पास में हो गए, सिक्स अल्फा हाइड्रोजन हो गए। लेकिन अगर यहाँ पर हम देखें तो ये जो है ये किसके द्वारा स्टेबलाइज है कार्बोकेटाइन, रेजोनेंस के द्वारा। तो रेजोनेंस की जो स्टेबिलिटी होती है यानी रेजोनेंस से जो स्टेबिलिटी हमें मिलती है वो हाइपर कॉन्जुगेशन से ज्यादा होती है, तो इसलिए ये वाला जो कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा ये ज्यादा स्टेबल होगा। तो जो प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है वो कहाँ होती है, यानी कि जो मेजर प्रोडक्ट यानी कि मोर स्टेबल प्रोडक्ट फॉर्म होगा वो कहाँ पर होगा, यहाँ पर फॉर्म होगा। ठीक है, I hope इसका आंसर क्लियर होगा। अब इसी में अब हम देखते हैं माइग्रेशन टेंडेंसी में, यानी माइग्रेशन टेंडेंसी में क्या देखेंगे, यहाँ पर अगर हम इस, इस एग्जाम्पल को देखें तो अगर हम कार्बोकेटाइन की फॉर्मेशन कराएँ तो कार्बोकेटाइन यहाँ पर ज्यादा स्टेबल होगा, यानी जो हाइड्रोजन है वो यहाँ पर लग जाएगा। तो फॉर्मेशन किसकी होगी यहाँ पर, जैसे C H three C plus और यहाँ पर ये वाला कार्बोकेटाइन फॉर्म हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर जो माइग्रेटिंग ग्रुप है, दो माइग्रेटिंग ग्रुप है, एक तो हाइड्रोजन है और एक मिथाइल है। और मैंने बताया था कि हाइड्रोजन की माइग्रेशन टेंडेंसी मिथाइल से ज्यादा होती है, तो ये जो हाइड्रोजन है ये माइग्रेट करेगा यहाँ पर। ठीक है, और किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी, कीटोन की फॉर्मेशन हो जाएगी। ओके, I hope यहाँ तक जो Pinacole-Pinacolone Rearrangement है वो क्लियर होगा। Thank you.